जय जिनेंद्र, आज हम बनाएंगे क्रिस्पी एंड चीजी बर्गर सबसे पहले हम इसके लिए टिक की प्रिपरेशन कर लेंगे इसके लिए एक बोल में हम लेंगे 50 क्राम जितना पनीर दो बॉल किये हुए कच्चे केले और इसको हमने शमेस कर लिया है फिर उसमें हम लेंगे बोल किये हुए हरे मटर के दाने फिर उसमें डालेंगे चॉप की हूँ ग्रीन चिली, हींग, लाल मिर्च का पाउडर और सारे इंडियन स्पाइसिस जैसे कि आमचूर पाउडर, नमक, गरम मसाला या किचन किंग मसाला भी आप ले सकते हो अब इसमें चीनी और टोमेटो केचुप डालके चावल के आटे के साथ हम इसका अच्छा वाला एक डो प्रिपेर कर लेंगे इसमें भारा धनिया और फुदीना भी आप डाल सकते हो अगर आपको पसंद है तो अब हमारा जो आटा है वो गून गया है इसमें से हम टिक्की बना लेंगे थोड़ी मोटी वाली टिक्की बनानी है अब एक कडाई में हम तुड़ा सा तेल ले लेंगे और इस टिक्की को दोनों साइड से अच्छे से क्रिश्पी हो जाए तब तक इसे शेलो फ्राइ कर लेंगे आप हमारी टिक्टी रेडी हो गई है इसमें एक साइड रखेंगे और हम बर्गर के बन को प्रिपेर कर लेंगे यहां पर मेने बन क्रिसपी बन बनाये है तो उसके लिए मेने एक वोल में जो कॉन फ्लोर होता है उसका एक डॉर प्रिपर किया है कॉन फ्लोर में थोड़ा सा नमक और लाल मिर्च डाल के पानी डाल देना है और उसका सलरी बनाना है उसमें हम मैं बर्गर के बंड को डीप करना है फिर इसको वाइट फ्लेक्स या तो कॉन फ्लेक्स में डीप करना है और इसको भी शैलो फ्रै कर लेना है दोनों तरफ से ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाए तब तक अब हम फाइनल बर्गर प्रिपेर करेंगे एक साइड मेंने यहाँ पे सैजवान सोस लगाया है इसकी जो रेसिपी है वो नीचे लिंक में दी गई है फिर उसके उपर टिक्की रखेंगे फिर हरी चटनी लगाएंगे आप चाहे तो आप अपनी पसंद की कोई भी सोस लगा सकते हो फिर अपनी पसंद के वेजिटेबल्स रखेंगे थोड़ा सा चाट मसल अगर डालेंगे और फिर इसके उपर चीज की स्लाइज रखेंगे और दूसरी तरफ की हम वाइट सोस या सैजवान सोस आपको जो भी पसंद है आप लगा सकते हो वाइट सोस और सैजवान सोस की जो लिंक है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है आप वहाँ से देख सकते हो और इस तरह से हमारा ही जो बर्गर है वो प्रिपेर हो गया है सेव करने के लिए इस वीडियो को लाइक और शेर करना मत पूलिएगा और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए जैन प्लेटर को सब्सक्राइब कीजिए जैजिनेंद्र कर देख सकते हैं